इस समय मैं, प्रतीक और मनीष यहाँ पॉली हाउस आ रखे हैं। यहाँ पे हम मिर्चियाँ हार्वेस्ट करें। वेल ये मिर्चियाँ हार्वेस्ट करें, मैं तो वीडियो बना रहा हूँ। हमने तीन मिर्चें लगा रखी हैं। एक तो ये है चेरी बॉम्ब, जिसे डाले या बेर मिर्ची कहा जाता है। फिर हमने रेड आबानेरो लगा रखी है, और एक और मिर्ची है जो इतनी तीखी नहीं है पर दिखने में बहुत सुंदर है, उसका नाम है लिटिल बीक। अब ये मिर्चियाँ लेके हम मंडी नहीं चले जाएंगे क्योंकि इस समय और भी किसान मिर्चियाँ लाएंगे और हमें अच्छा भाव नहीं मिलेगा। हम इनको सुखा लेंगे या डिहाइड्रेट कर लेंगे। यानी कि इसके तीन मुख्य फ़ायदे हैं। एक, हमें भाई एक एकदम बेचना नहीं है, अब हमारे पास पूरा साल है बेचने के लिए। दूसरा, इसका वज़न कम हो जाएगा तो जब हम ऑनलाइन बेचेंगे तो हमें शिपिंग कम पड़ेगी। तीसरा ये कि भाई अगर आप किसी चीज़ में थोड़ी भी फूड प्रोसेसिंग कर लेना, और डिहाइड्रेशन या सुखाना या फर्मेंटेशन एक बेसिक फूड प्रोसेसिंग का मेथड है, तो उसकी वैल्यू कई गुना बढ़ जाती है। और मैंने पहले भी कहा है कि देखिए हमारा जो farming है ना, उसका जो मुख्य प्रोड्यूस है वो है नॉलेज, कि भाई क्या उगाएं, कैसे बेचें ताकि किसान चार पैसे कमा सकें। इसी बारे में मैं आपको एक और बात बताता हूँ जो हमने हाल ही में की है, जिससे हमें काफ़ी फ़ायदा हुआ है। हमने आटा बेचा है डेढ़ सौ रुपये किलो। जी हाँ, जो वैसे बीस रुपये किलो बिकता है। मैं एक सेकंड बैठ जाता हूँ। इसमें हमने एक सिंपल सा काम किया है। जब हम गेहूँ हार्वेस्ट करके धोते हैं और सुखाते हैं स्टोर करने से पहले, तो अब की बार हमने धोने के बाद उसको थोड़ा स्प्राउट होने दिया और फिर हमने उसको सुखाया। फिर उसके बाद हमने उसको एक रेगुलर चक्की में नहीं पिसवाया, जो पानी वाली मिल होती है जिसको यहाँ कांगड़ी में तो घराट कहते हैं, हमने उसमें पिसवाया। अब उसमें क्या होता है कि जब पिसता है तो वो स्लो स्पीड पे पिसता है, आटा गर्म नहीं होता और उसकी पौष्टिकता ज़्यादा रहती है। और अगर आप जब वो रोटी खाते हैं तो वैसे भी खाने में नरम होती है। हमने जो गेहूं उगाया था वो भी हमने जैविक पद्धति से उगाया था, यानी कि हमने यूरिया बारह बत्तीस सोलह ऐसा कुछ भी उसमें नहीं डाला था, ना घास वाला स्प्रे किया था, हमने सिंपल गोबर खाद से उगाया था। हाँ ये उसमें जंगली पौधे ज़्यादा होते हैं तो थोड़ी मेहनत ज़्यादा होती है। तो इस आटे के हमें बीस रुपये की बजाय डेढ़ सौ रुपये किलो मिले हैं। अब जब हम खेती से पैसा कमाने की बात कर ही रहे हैं तो एक और चीज़ है, अगर आप बाज़ार से ब्रोकली का बीज खरीद के ब्रोकली उगाते हैं, अगर आप उसे बीज पे जाने दें तो वो जो बीज है उससे आपको ब्रोकली का पौधा तो नहीं मिलेगा, पर यही बीज आप बचा के माइक्रोग्रीन्स के बीज के तौर पे बेच सकते हैं। माइक्रोग्रीन्स ये है कि आजकल शहरों में लोग क्या करते हैं कि भाई खेती की तो उनके पास जगह नहीं होती, तो वो बीज खरीद लेते हैं, घर में ही उनको लुंगा लेते हैं और जब वो ज़रा ज़रा से हो जाते हैं तो वो उसको काट के सलाद में खा लेते हैं। तो इस माइक्रोग्रीन्स के लिए वो बीज अमेज़ॉन वगैरह पे ख़रीदते हैं। तो अगर आप अपनी जो ब्रोकली है उसको बीज पे जाने दें तो उसके जो बीज हैं आप एज माइक्रोग्रीन्स के बीज बेच सकते हैं।